बहुत नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिंदुस्तान की बेटी माधुरी कलाल। आप देख रहे हैं देश का सबसे दमदार बुलेटिन Rashtravad. आज Rashtravad में क्या है खास, पहले ये जान लीजिए। फरसा और गदा से बबुआ का क्यों हुआ है मोहभंग, परिवार पर क्यों छिड़ी है चुनावी जंग। चौथे चरण में सांड पर बढ़ी सांसद के पीछे क्या कसाई वाली सियासत। तीसरी खबर, बबुआ का वंशवादी रण के खिलाफ क्या है बाबा का भगवा प्रण। और चुनावी रण में कैसा है पूर्वांचल का मेला, क्या है माफिया पर नया खेला, आज इसी पर करेंगे विश्लेषण। क्या uttar pradesh के बाकी के तीन चरण की जंग अब परिवारवाद के नाम पर लड़ी जाएगी? और उससे भी बड़ा सवाल ये कि क्या प्रधानमंत्री मोदी मुस्लिम महिलाओं के वोट को भगवा झोली में डालने का जुगाड़ कर चुके हैं? ऐसा इसलिए क्योंकि मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको बता दूं कि akhilesh yadav ने प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री योगी के कुंवारेपन को लेकर सबसे बड़ा हमला बोला। अखिलेश ने किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों का नाम लेकर यह कहा कि जिनका परिवार नहीं है वो परिवार वालों का दर्द क्या समझेंगे। लेकिन अखिलेश का यह दाम उन्हीं पर उल्टा पड़ गया। पीएम मोदी ने अखिलेश के इस हमले के जवाब में तीन तलाक के कानून की एंट्री करा दी। बाराबंकी की रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने साफ कहा कि जो परिवार वाले हैं वो मुस्लिम महिलाओं का दर्द क्यों नहीं महसूस कर पा रहे।
samajwadi party जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। akhilesh yadav जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद।
फरसा-गदा से मोहभंग, परिवार पर जंग।
जो लोगों ने साढ़े सात सौ किसानों की जान ले ली हो, वो परिवार वालों का दुख कभी नहीं समझ सकते।
मोदी टीका, BJP टीका, आज खुद लगा के घूम रहे हैं ना मोदी टीका, इनके सारे परिवार खानदान के लोग लगा के घूम रहे हैं कि नहीं घूम रहे?
परिवार पर बबुआ की सर्जिकल स्ट्राइक, मुस्लिम महिलाओं पर मोदी का मास्टर स्ट्रोक।
हम परिवार वाले हैं, इसलिए परिवार का दुख जानते हैं।
पीएम मोदी और सीएम योगी के कुंवारेपन का मजाक उड़ाकर लाल टोपी वाले भैया जी ने बहुत बड़ी मुसीबत मोल ले ली है। दरअसल akhilesh yadav अपनी हर सभाओं में, हर गली चौबारों में पीएम मोदी और सीएम योगी की पारिवारिक जिंदगी को लेकर तंज कस देते हैं। आज एक बार फिर उन्होंने किसानों की मौत और मौत से जुड़ी संवेदना को परिवार से जोड़ दिया। फिर क्या था, आपदा को अवसर में बदलने के खेल के सबसे बड़े फनकार पीएम मोदी ने बबुआ को ऐसा धोबी पछाड़ दिया कि अखिलेश के बड़े वोट बैंक के दरकने का खतरा पैदा हो गया है।
जो लोगों ने साढ़े सात सौ किसानों की जान ले ली हो, वो परिवार वालों का दुख कभी नहीं समझ सकते।
मेरी मुस्लिम बेटियों बहनों को छोटे छोटे बच्चे लेकर के पिता के घर लौटना पड़ता था, तब तुम्हें परिवार का दर्द क्यों समझ नहीं आया?
इसे कहते हैं आपदा को अवसर में बदलने की कला। खुद पर वार के बाद पीएम मोदी जब पलटवार करते हैं तो उनकी मारक क्षमता का अंदाजा आमतौर पर विरोधी नहीं लगा पाते। अब परिवार को लेकर हुए निजी हमले के जवाब में पीएम मोदी ने जिस तरह से मुस्लिम महिलाओं के दुख दर्द का जिक्र किया है, उसका असर अब दूर तलक जाएगा। दरअसल दो हज़ार सत्रह के यूपी विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार ने तीन तलाक के खिलाफ कानून बनाने का भरोसा मुस्लिम महिलाओं को दिया। दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव के नतीजों पर इसका असर भी दिखा। तब मुस्लिम बहुल इलाकों में भी BJP ने बाजी मार ली और कहा यह गया कि तीन तलाक के दंश से मुक्ति मिलने के भरोसे के बाद बुर्का नशी महिलाओं ने चुपचाप कमल का बटन दबा दिया। साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव से पहले सरकार तीन तलाक पर अध्यादेश लेकर आई और एक बार फिर इसका असर आम चुनाव के नतीजों में देखने को मिला। चौथे चरण के रण के दौरान ही मोदी ने एक बार फिर से मुस्लिम महिलाओं की पीड़ा, हूक और टीस के प्रति संवेदना के दो शब्द बोलकर बाजी पलट दी है।
याद रखना आप लोग, जिसका परिवार होता है वो ही परिवार वालों का दुख और दर्द समझ सकता है। ये भारतीय जनता पार्टी के नेता जो राज कर रहे हैं, इनके कोई परिवार नहीं है।
तीन तलाक जैसी कुप्रथाओं ने कैसे मुस्लिम बेटियों को, पूरे परिवार को असुरक्षित कर दिया था। आप अगर परिवार के इतने गुणगान गाते हो तो आपको ये मेरी मुस्लिम बेटियों के दर्द की चिंता क्यों नहीं हुई?
बाराबंकी की अपनी चुनावी सभा में तीन तलाक की शिद्दत से चर्चा कर पीएम मोदी ने मास्टर स्ट्रोक चल दिया है। दरअसल केंद्र सरकार अपने वादे के मुताबिक दिसंबर दो हज़ार अठारह और जून दो हज़ार इक्कीस में जब तीन तलाक कानून संसद में पेश कर रही थी तो samajwadi party ने तुष्टिकरण के चक्कर में इसका जबरदस्त विरोध किया था। तब samajwadi party को इस बात का अंदाजा नहीं था कि ये मुसलमानों की आधी आबादी के सम्मान और गैरत से जुड़ा मुद्दा है, क्योंकि बहुत सी ऐसी मुस्लिम महिलाएं हैं जिनकी जिंदगी तीन तलाक की वजह से तबाह हो चुकी है। ऐसी महिलाओं ने तीन तलाक कानून का खुले दिल से स्वागत भी किया था।
दरअसल मोदी को पता है कि चरमपंथी मुस्लिम समाज कभी भी BJP को वोट नहीं देगा, लेकिन समाज की जो पढ़ी लिखी महिलाएं खुली हवा में सांस लेना चाहती हैं, पुरुषों के साथ कंधा से कंधा मिलाकर चलना चाहती हैं, समाज में बराबरी की तलबगार हैं, वो जरूर मोदी के तीन तलाक वाले पलटवार का सजदे में आकर इस्तेकबाल करेंगी। मोदी जानते हैं कि बाकी के तीन चरण में प्रगतिशील मुस्लिम महिलाओं का तीन तलाक को लेकर मिजाज बदला तो लाल टोपी वाले भैया जी का अपने गढ़ में ही खदेड़ा हो जाएगा। कहने की जरूरत नहीं कि पीएम मोदी और सीएम योगी के कुंवारेपन का मुद्दा छेड़कर परिवारवादियों ने अपने ही पैर में कुल्हाड़ी मार ली है। Bureau report, Zee Media.
Uttar Pradesh के चुनावी दंगल में वंशवाद पर आर पार की सियासत अलग अंदाज में हो रही है। BJP भ्रष्टाचार और परिवारवाद का आरोप लगाकर बबुआ को घेर रही है, तो बबुआ वंशवाद के जवाब में गौवंश यानी सांड का मुद्दा उछाल रहे हैं। दावा कर रहे हैं कि योगी सरकार में सांडों ने किसानों का जीना दूभर कर दिया। बबुआ उम्मीद लगा रहे हैं कि इस बार चुनाव में सांड samajwadi party को सत्ता दिलाने के लिए बहुत बड़ा कांड कर जाएंगे। शायद इसीलिए समाजवादी कार्यकर्ता सांडों के सामने मोदी मोदी चिल्ला रहे हैं और योगी बाबा की चुनावी सभा के बाहर सैकड़ों की तादाद में सांड पहुंचा रहे हैं। लेकिन मैं हिंदुस्तान की बेटी चुनावी सियासत में हो रही सांडबाजी के पीछे कुछ अलग तस्वीर देखती हूं। मेरा akhilesh yadav से सीधा सवाल है कि ये सांड का हल्ला मचाकर samajwadi party कहीं फिर से uttar pradesh में बूचड़खाने खुलवाने का सियासी दाव तो नहीं लगा रही? ये सवाल इसीलिए क्योंकि BJP ने दो हज़ार सत्रह में जिन चुनावी वायदों के जरिए जनता का भरोसा जीता था, उसमें एक चुनावी वादा यूपी में हजारों की तादाद में चल रहे बूचड़खाने बंद करने का था। योगी सरकार ने सत्ता संभालने के छह महीने के अंदर ही बूचड़खानों पर ही नकेल कसी और जनता से वाहवाही भी बटोरी।
बाबा का बुलडोजर बनाम बबुआ का बुल।
जो साढ़ को लाए हैं हम उनको हटाएंगे। साढ़ों से कितने लोग परेशान हो तो उपाय बता दे रहा हूं आदरणीय एमपी साहब।
अखिलेश जी के सांडों का इलाज हम करेंगे, चाहे ऐसे सांड हो चाहे आजम खान जैसे सांड हो, सबका इलाज कर देंगे, चिंता मत।
एक छोटका जो सांड है वो गोरखपुर जाएगा, बड़का गुजरात।
यूपी चुनाव में वंशवादी सियासत फुल।
अभी हम जैसे ही बहराइच में आए, बाबा मुख्यमंत्री जी का प्रिय जानवर हमें दिखाई दे गया सड़क पर।
सांड के सींग की टक्कर से अगर किसी की जान गई होगी तो समाजवादी सरकार बनेगी तो पांच लाख रुपए से उसकी मदद का व्यवस्था।
भाइयों बहनों, जो पशु दूध नहीं देता है उसके गोबर से भी आय हो, ऐसी व्यवस्था मैं आपके सामने खड़ी कर दूंगा। भाइयों,
इधर सांड ने मार दिया, उधर सांड ने सींग मार दिए।
इस बार सांड करेगा बड़का कांड।
सड़क पे आम आदमी परेशान है, योगी जी मोदी जी के ललका सांड से लड़ करके वो ट्रामा सेंटर जा रहा है।
वो बातें भूल जाइए, बोलो बुलडोजर वाली नहीं, ये बुल संभाल पा रहे हैं ना बुलडोजर संभाल पा रहे हैं।
बाईस के बाद भारतीय जनता पार्टी के लोगन के पीलिया हो जाए।
अरे कि परसों सांड ने हाथरस में मार दिया, तो आए नहीं हाथरस में, तो हाथरस में किसने मार दिया? सांड ने मार दिया।
कि बाबा जी के साड़ों का इंतजाम किया जाएगा, इनको हटवाया जाएगा साड़ों को।
अब हमारे प्रधानमंत्री का कहते हूं, जब से सुन ले हुन कि ललका सांड ललका सांड, अब काली परसों से बोलत हुन कि गोबर बेचवाई।
जो किसान बेसहारा गायों की देखभाल करेगा, हर गाय पर हर महीने नौ सौ रुपये उसको उपलब्ध कराएंगे।
यूपी चुनाव में सांड के बहाने बड़का कांड करने की जुगत में samajwadi party लगी हुई है। सांडों की घेराबंदी इस तरह की जा रही है ताकि लाल टोपी देखकर वो भड़क जाएं और हंगामा काट दे, ताकि सांड की सियासत कर जनता से वोट मांगा जा सके। ये तस्वीर पिछले हफ्ते की है जब फिरोजाबाद में बबुआ की सभा में सांड घुस आया। इस पर समाजवादी कार्यकर्ता इस कदर जोश में आए कि सांड को घेर कर मोदी मोदी करने लगे। गनीमत मानिए कि सांड शांति प्रिय था, नहीं तो इतनी देर में चरखा दांव दिखाकर दो चार को पटखनी दे चुका होता। बाबा की रैली सांडों का रैला। चंद घंटे पहले की इस तस्वीर पर भी गौर फरमा लीजिए। ये बाराबंकी की है, जहां सांडों को गाड़ियों से लाला कर सीएम योगी की रैली वाली जगह पर हाँक दिया गया। दावा किया गया कि इन्हें किसान छोड़ गए हैं, लेकिन चुनावी खेला तो लाल टोपी वालों का ही था। जरा सोचिए, हजार की तादाद में छुट्टा छोड़े गए ये सांड अगर किसी को निशाना बनाते तो टोपी किसके मत्थे फाड़ी जाती।
और जो सांड को लाए हैं हम उनको हटाएंगे।
अगर जानवर के मारने से, सांड के सींग के मारने से अगर किसी की भी जान गई होगी तो सरकार से पांच लाख रुपए से उसकी मदद करने का काम करेंगे।
सांड की सियासत का खेला पूर्वांचल में करीने से किया जा रहा है। सांड के नाम पर उकसाने की पूरी तैयारी है, जिसमें बबुआ के साथ उनके चुनावी साझेदार राजभर भी जी जान से जुटे हुए हैं।
बड़का और छोटका नहीं दिखते हैं, सड़किया पर नहीं घूमते हैं। एक छोटका जो सांड है वो गोरखपुर जाएगा, बड़का गुजरात।
दावा किया जा रहा था कि चौथे चरण में यूपी की जिन उनसठ सीटों पर चुनाव है उसमें पचास सीटों पर सांड बहुत बड़ा मुद्दा है।
साढ़ों से कितने लोग परेशान हो? तो उपाय बता दे रहा हूं आदरणीय एम पी साहब, सांड से अगर परेशान हो तो रात भर सांड हाँकने से अच्छा है सांड के मालिक को हाँक दो, चला जाए गोरखपुर, न मालिक रहेगा न सांड आएंगे।
सियासी सांडबाजी को चुनावी रैलियों में खूब हवा दी गई तो BJP की ओर से उसका माकूल जवाब भी हाथों हाथ दे दिया गया।
हमारे बाबा मुख्यमंत्री जो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, न जाने कौन सी बातें कर रहे हैं, उनके हम भाषण सुन रहे हैं। जो मुख्यमंत्री सांड ना पकड़ पाए वो बताओ नौकरी क्या देगा।
सांड हैं वो इतनी जल्दी पैदा नहीं हुए, सब अखिलेश जी छोड़ के गए थे। और अखिलेश जी के सांडों का इलाज हम करेंगे, चाहे ऐसे सांड हो चाहे आजम खान जैसे सांड हो, सबका इलाज कर देंगे, चिंता मत करो।
सांडों की सियासत का असली खेला समझना हो तो यूपी के दो हज़ार सत्रह का चुनाव याद कर लीजिए, जब यूपी में जगह जगह फैले बूचड़खाने बड़ा चुनावी मुद्दा थे और तब योगी ने इन्हें हटाने का चुनावी वादा किया था और सरकार बनने के बाद बूचड़खाने बंद हुए तो जनता ने तालियां भी बजाई थीं। सवाल यह है कि अब चुनावी दंगल में सियासी सांडबाजी क्या यूपी में फिर से बूचड़खानों को खोलने का बड़ा दांव है? सांड का संकट गिनाकर samajwadi party के नेता प्रत्याशी यही तो कह रहे हैं।
गौरक्षा करो, अरे गौरक्षा करो तो उसकी जो गाय हो, अब जो बहन गाय है उसको क्या करोगे, सर पे लाद के घूमोगे? अरे एक बार चला कटर पता लगा हो गया उसका अपना उद्धार, क्या दिक्कत है?
सवाल तो यही है कि सांडों को सड़क पर छुट्टा आवारा छोड़ने वाले कौन हैं, जबकि योगी सरकार ने सरकारी गौशालाएं बनवा दी हैं जहां गायों और गोवंशों के रखरखाव का इंतजाम किया गया है।
जो किसान बेसहारा गायों की देखभाल करेगा, हर गाय पर हर महीने नौ सौ रुपये उसको उपलब्ध कराएंगे।
भाइयों बहनों, जो पशु दूध नहीं देता है उसके गोबर से भी आय हो, ऐसी व्यवस्था मैं आपके सामने खड़ी कर दूंगा।
सियासी सांडबाजी के पीछे कसाई खानों को फिर से खुलवाने का खेला मोदी योगी तो भांप रहे हैं। सवाल यह है कि जनता इसे किस हद तक समझ पा रही है। Bureau report, Zee Media.
और इसी uttar pradesh में चार चरण की जंग मुकम्मल हो चुकी है। चार चरण के तहत दो सौ इकतीस सीटों पर उम्मीदवारों की किस्मत भी लॉक हो गई। बाकी बचे अब तीन चरण के तहत जिन एक सौ बहत्तर सीटों पर चुनाव होने हैं, वहां के बड़े मुद्दे वही हैं जिसकी तैयारी भगवा बाबा ने पूरे पांच साल की है। बाकी के तीन चरण में अगर सन्यासी मुख्यमंत्री का भगवा दांव चल गया तो लाल टोपी कैंप के सत्ता वाले सपनों में पलीता लग जाएगा। दरअसल बाकी के तीन चरणों में अयोध्या, काशी, माफिया और गोवंश का मुद्दा सबसे ज्यादा हावी है और इन तीनों मुद्दों पर भगवा बाबा ने पांच साल से गर्दा मचाया हुआ है। यही वजह है कि akhilesh yadav ने गौवंश के मुद्दे को नया ट्विस्ट दे दिया है, मैं हिंदुस्तान की बेटी। आपको बता दूं कि आखिरी के तीन चरण में akhilesh yadav सांड के सहारे हैं। सांडों के मुद्दों पर खास तौर से किसानों को उकसाया भी जा रहा है और कैसे इस मुद्दे को और ज्यादा गहरा किया जा रहा है, जरा इस रिपोर्ट में देखिए।
एक सौ बहत्तर सीटों पर दिलचस्प खेला, सियासी अखाड़े में सांडों का झमेला।
BJP वाले किन्हें उतारे हैं सड़क पर, वो देखे हो कभी? सांड आ रहे हैं, सांड।
यूपी के बाकी के तीन चरण की एक सौ बहत्तर सीटों पर लाल टोपी कैंप ने सांड और आवारा पशुओं को सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया है। दरअसल साल दो हज़ार सत्रह में गोरक्ष पीठ के पीठाधीश्वर yogi adityanath जब यूपी के सीएम बने तो सबसे पहले उन्होंने अवैध बूचड़खानों की नकेल टाइट की। गाय काटने वालों पर बाबा ने कानून का ऐसा हंटर चलाया कि बूचड़खानों पर ताले लटक गए। इसकी वजह से यूपी में गोवंश की तादाद बढ़ गई और गोवंश की बढ़ी हुई तादाद को ही समाजवाद की रेड आर्मी ने सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया है। लेकिन भगवा बाबा ने भी साफ कर दिया कि दोबारा जीत के आए तो आवारा पशुओं का अलग से इंतजाम किया जाएगा, लेकिन गायों को कसाईयों के हाथों में नहीं सौंपा जाएगा।
न जाने कितने लोगों की जान जा चुकी है केवल सांड के ही वजह से और अन्य जानवरों की वजह से एक्सीडेंट होकर के न जाने कितनों की जान चली गई।
अवैध बूचड़ खाने भी हम लोगों ने बंद किए थे, जो एक कसाई जगह जगह जाके गौ माता को काट देते थे, हमने इनकी पूरी की पूरी कटान को रोक करके अवैध बूचड़ खानों को पूरी तरह बंद किया।
साफ है कि गाय और कसाई बाकी बचे तीन चरणों के लिए सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा बन चुके हैं, लेकिन बाकी बची एक सौ बहत्तर सीटों की चाबी तो अयोध्या में बनने वाले भव्य दिव्य राम मंदिर के अहाते में पड़ी हुई है। तुष्टिकरण का काम तमाम, बाबा के काम आएंगे राम। दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव और दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के दरमियान भगवान राम की जन्मभूमि को लेकर ऐतिहासिक बदलाव आ चुका है। साल दो हज़ार सत्रह में BJP के विरोधी नारा लगाते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे, डेट नहीं बताएंगे। अब तो डेट की कौन कहे, अयोध्या में अलौकिक और दिव्य राम मंदिर का निर्माण कार्य भी शुरू हो चुका है। इसीलिए भगवा बाबा इस मुद्दे को लेकर कमाल के जोश में हैं। दरअसल अयोध्या का मुद्दा भगवा बाबा के लिए तुरूप का वो इक्का है जिसकी कोई काट भैया जी के पास है ही नहीं।
जो हमने कहा था कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, प्रधानमंत्री मोदी जी ने राम मंदिर का शिलान्यास कर दिया है ना, काम प्रारंभ हो गया ना। ये राम मंदिर का काम क्या सपा बसपा कांग्रेस के लोग करा पाते?
ये काम कौन कराया है?
राम मंदिर का मुद्दा akhilesh yadav के लिए इतना बड़ा शूल बन चुका है कि वो इस अखाड़े में उतरने तक को राजी नहीं है, क्योंकि बात सिर्फ मंदिर बनाने का नहीं है, समाजवाद की लाल टोपी तो राम भक्तों के खून से भी दागदार है। इसी अयोध्या में अखिलेश के पूज्य पिताजी ने निहत्थे राम भक्तों पर गोलियों की बौछार करवा दी थी और इसी अयोध्या में अब दिव्य पुण्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। आखिरी तीन चरण में गरजा बुलडोजर, लाल टोपी कैंप में मची खलबली। आखिरी के तीन चरण में बाबा के बुलडोजर का शोर सबसे ज्यादा सुनाई दे रहा है। दरअसल आखिरी तीन चरण में यूपी के जिन इलाकों में चुनाव होने हैं उनमें माफिया डॉन मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद का इलाका भी आता है। पांच साल पहले मुख्तार और अतीक जैसे माफिया पूर्वांचल के लोगों के लिए खौफ का पर्याय बने हुए थे, लेकिन योगी के शासनकाल में जेल की चक्की पीस रहे हैं। सबसे मजेदार तो ये है कि आज जब चौथे चरण की वोटिंग हो रही थी, उसी दौरान बाबा ने एक बार फिर अपना बुलडोजर दौड़ा दिया। मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशा अंसारी की मिल्कियत वाले गजल होटल के पास वाली जमीन को बाबा ने आज कुर्क करवा दिया।
एक हाथ में विकास की छड़ी और दूसरे हाथ में बुलडोजर का स्टीयरिंग, दोनों एक साथ चलते हैं और इसी में samajwadi party को परेशानी है।
पूरे तीन दशक से मुख्तार अंसारी मऊ विधानसभा से किसी न किसी पार्टी का टिकट लेकर चुनाव लड़ता आ रहा था, लेकिन इस बार बाबा ने ऐसा बुलडोजर चलाया कि मुख्तार अंसारी चुनाव लड़ने लायक भी नहीं बचा। लेकिन कमाल देखिए कि akhilesh yadav के पियरका चचा ओम प्रकाश राजभर ने मुख्तार के बेटे अब्बास अंसारी को टिकट देकर बाबा के बुलडोजर को चुनौती दे डाली है।
बेटा अब्बास और मुख्तार अंसारी दोनों लोग नॉमिनेशन एक साथ करने वाले हैं।
साफ है कि बाकी के तीन चरण के तहत आने वाली एक सौ बहत्तर सीटों की दशा और दिशा भगवा ब्रिगेड और लाल टोपी कैंप ने तय कर दी है। अब फैसला जनता के हाथ में है कि वो किस दिशा में अपने मुस्तकबिल को ले जाना चाहती है। Bureau report, Zee Media.
चार चरण का चुनाव निपटने के बाद बबुआ बनाम बाबा की सियासी जंग और तेज हो गई है, लेकिन खुद को सियासत के लैला कहने वाले ओवैसी और यूपी की सियासत के छैला ओम प्रकाश राजभर बहुत परेशान है। योगी सरकार को यूपी से विदा करने का जो दम भर रहे हैं राजभर, उनकी हालत यह है कि उन्हें अपनी जौहराबाद सीट हाथ से फिसलती दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ ओवैसी भाईजान है जो uttar pradesh के चुनावी दंगल में खुद को दांव पर लगाकर कुछ भी कुछ भी हासिल करते नजर नहीं आ रहे हैं। मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको याद दिला रही हूं कि uttar pradesh की चुनावी दंगल में लोडर को लीडर बनाने का दावा इन्हीं दोनों सियासी चेहरों ने किया था। अब यूपी की जनता इन्हें भरोसे में लेकर इनके झांसे को तार तार करती नजर आ रही है।
अपना खेला तमाम, फिर भड़काएंगे भाईजान।
इस बार अंग्रेजी के एक प्रतिष्ठित अखबार ने उनका भी नाम बदल दिया, उनका नया नाम रखा है बाबा बुलडोजर।
गुप्ता जी, मुझे मालूम है तुमको सिर्फ मोदी की दाढ़ी पसंद, ओवैसी की दाढ़ी नहीं पसंद।
घर में घिरे राजभर, गहराया विदाई का डर।
samajwadi party में भयल पायल नवाजी ताई दिहाना। samajwadi party में भयल पायल नवाजी ताई दियाना।
समाजवादी खेमे से चुनावी सेटिंग के बाद ललका पियर का सांड का हल्ला मचा रहे ओम प्रकाश राजभर अपने ही घर में घिर गए हैं। जहूराबाद से जीत का चुनावी गणित बिठाने का दांव अब उल्टा पड़ रहा है। जनता के तीखे तेवर देखकर अब लखनऊ ही सही ठिकाना दिख रहा है। बीएसपी के टिकट से ताल ठोक रही शादाब फातिमा राजभर को दो हज़ार बारह की याद दिला रही हैं। उनके गब्बर वाले चुनावी बयान को हवा में उड़ा रही हैं तो पियरका चचा की चुनावी लाठी लड़खड़ाने लगी है।
कृपया अगर उन्होंने शोले फिल्म न देखी हो तो देखें। अगर उनको स्वयं को गब्बर कहने पे गर्व है तो निश्चित रूप से ये इससे ज्यादा शर्मनाक भारत के लोकतंत्र में कुछ हो नहीं सकता है। ऐसे व्यक्ति को कौन चुनना चाहेगा?
यही हाल हैदराबाद के भड़काऊ भाईजान का दिख रहा है। यूपी चुनाव के तीन चरणों में भड़काऊ भाईजान ने पूरी जान लगा दी, लेकिन पश्चिमी यूपी में मन का खेला नहीं हुआ। अब पूर्वांचल में उठा पटक की उम्मीद लगा रहे हैं।
ये बिंदकी के सपा के प्रत्याशी का नाम क्या है? गुप्ता जी, मुझे मालूम है तुमको सिर्फ मोदी की दाढ़ी पसंद, ओवैसी की दाढ़ी नहीं पसंद।
न लोडर न लीडर का नारा काम आया, न ही गाजी सलार का हवाला काम आया और न ही हिजाब वाला हंगामा काम आया। सब आजमा कर देख लिया। जब मन का कुछ नहीं हो पाया तो BJP के शाह की फिसली जुबान को ही मुद्दा बना लिया।
क्या होम मिनिस्टर है भाई, वाह मोदी जी वाह।
आपने तो पूरे uttar pradesh की जनता को बता दिया कि ट्वेल्थ के बाद इंटरमीडिएट होता है। वाह! और BJP को बड़ी मोहब्बत मुगलों से। BJP बोलती हमको और दो मुगलों को हराना है। तो बादशाह अकबर के दरबार में हमने पढ़ा कि चालीस अनमोल रतन थे। क्या अनमोल रतन आपने पाल रखे हैं देश के प्रधानमंत्री, वाह!
ओवैसी अब भी इस जुगत में लगे हैं कि किसी तरह यूपी के चुनावी दंगल में खाता खुल जाए, ताकि मुस्लिम तबके का राष्ट्रीय चेहरा बनने की ख्वाहिश किसी तरह पूरी हो जाए। इसी उम्मीद में ताबड़तोड़ दांव चले जा रहे हैं, क्या पता जाते जाते तुक्का तीर बन जाए। Bureau report, Zee Media.
इसी के साथ Rashtravad में आज के लिए इतना ही। कल फिर से हाजिर होंगी तय वक्त पर, तब तक के लिए बने रहिए Zee Hindustan पर और मेरे साथ रोजाना रात नौ बजे Rashtravad.